हाँ जी, देखिए जरा, आपके सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन आपका जो इंपॉर्टेंट है, मैं बात कर रहा हूँ प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में सिर्फ तीन क्वेश्चन तैयार करके जाओ और बाकी चीजें छोड़ दो। तीन क्वेश्चन कौन कौन से? First, explain the method of price elasticity of demand. इसमें आपको मेथड में आपको एक दो तीन चार मेथड का ध्यान रखना है आपको, ठीक है। इसको आपको इसका फॉर्मूला फॉर्मूला भी लिखोगे तो आपको लिखने के लिए दो से ढाई पेज हो जाएँगे। तो ये सिर्फ मेथड है आपके पास, शॉर्ट में फॉर्मूला फॉर्मूला लिख देंगे और हल्का हल्का सा इसके ईडी की वैल्यू लिख देंगे, जो मैंने सॉल्व करवा रखा है मेरे पीडीएफ में, आप देख लीजिए कैसे मैंने पढ़ाया ये। क्वेश्चन नंबर वन ये इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर टू ये कह रहा है कि दो डिमांड कर्व है और दोनों पैरेलल है, तो क्या पैरेलल डिमांड कर्व पर same price elasticity of demand होता है? पूछ रहा है आपसे, बता नहीं रहा है क्या होता है, आप उसके पीछे अपना रीजन दीजिए। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर टू आपको ये तैयार कर लेना है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री आपको ये रेडी करना है कि compare elasticity of demand at the point of intersection of two demand curve, मतलब दो डिमांड कर्व जो इंटरसेक्ट हो रहे हैं उसके इंटरसेक्शन पॉइंट पर, एक ही पॉइंट पर क्या ईडी सेम होती है, डिफरेंट होती है, किसकी ज्यादा होती है किसकी कम होती है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो फ्लैटर होगा, जो ज्यादा लेटा हुआ होगा, मतलब कि जो प्राइस पर जो डिमांड कर्व नीचे से शुरू हो रहा होगा उसकी ईडी ज्यादा होती है, उस डिमांड कर्व पर ईडी ज्यादा होती है। क्लियर है? ये तीन सवाल है प्राइस इलास्टिसिटी डिमांड में, और आपको तीन तैयार करना है। इस क्वेश्चन को लिख लीजिएगा, मैं हर रोज आगे बताऊँगा तो बाद में बोलोगे सर फिर से बता दो। आप एक बार लिख लीजिए चैप्टर बना करके, सर ने बताया प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड, ये तीन क्वेश्चंस, ठीक है। फिर मैं बताऊँगा नेक्स्ट क्लास में एक चैप्टर के बारे में और उसको आप लिखते चले जाइए। Thank you, thank you so much. Clear है? मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। कोई डाउट है तो पूछिए।